नमस्कार दोस्तों आउ सकें नीटिंग चैनल में आपका स्वागत है। आज हम कारडिगन में बड़ा बटन होल कैसे बनाए यह सेखेंगे। हम इस समय सामने की तरफ से है, तो इस समय बार्डर के सबी फंदे, यहां पे हमएं बटन होल बनाना है, तो इस समय हम border के सभी फंदे बुन लेंगे तो चलिए हम border के फंदे बुन ले रहा है border के सभी फंदे बुने जा चुके हैं और हम wrong side से हैं तो हमने border पे 20 फंदे डाले हैं तो हम 10 फंदा बुन लेंगे जो भी pattern है उसके हिसाब से 10 फंदा बुन लेंगे मुझे सीधा एक उल्टा बुनना है तो दस पंदा मैं बुन लेती हूँ तीन चार पांच छे शे शाट आठ नो और दस तो अब हम इस साइड में न आके वापस यहीं से मुझ जाएंगे अब हम इस लाइन को कंपलीट न करके यहीं से हम वापस ठर्न कर जाएंगे और जो भी हमारा डिजाइन है उसको बुनना शुरू कर देंगे तो यह हमारा दूसरा लाइन है एक लाइन बनाया फिर टर्न किया तो यह दूसरा लाइन विदित इसरा लाइन वापस हम आगे न जाके यहीं से टर्न कर लेंगे और अपने जो भी हमारा पैटर्न है डिजाइन बार्डर पे उसी को आगे बढ़ाएंगे तो यह चौथा लाइन है वापस हम रॉंग साइड में हैं और बार्डर के ही हम याने दस फंदो को ही हम भुलेंगे यह हमारा पांचवा लाइन है तेकि एक सिरा हमारा बड़ा होता जा रहा है और अब हम वापस इसको बनाएंगे यह हो गया छटा लाइन वापस हम रॉंग साइड में आ गए हैं और इन ही दस फंदो को ही हम बुन रहे हैं यह हमारा साथ वा लाइन तो देखिए यह इतना बड़ा हो गया है यानि कि बड़ा बटन हो बड़ा बटन इसमें आसाने से चला जाएगा तो यह हम लंबा जैसे हमने यहां साथ लाइन बुना है तो आप अपने बटन के हिसाब से जितना बड़ा आपको बटन रखना है उसके हिसाब से या तो कम जैसे यह 5 हुआ या फिर और बड़ा बना सकती है यह आपके उपर है तो यहाँ पे हमने 7 बार इससे यह 7 लाइन अधिक हो गया है अब क्या करेंगे कि अगला फंदा उल्टा है तो उन अपनी और करेंगे और एक बार 1, 2, 3, 4 चार बार हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे उन इस पर लपेट लेंगे दाइने वाली स्लाइपे और फिर हम आगे बुनना शुरू करेंगे जो भी हमारा पैटर्न है एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा या जो भी हमारा पैटर्न है बार्डर का उसको हम बनाना शुरू करेंगे अब हम दूसरी साइड में बनाई कर रहा हैं तो यह हमारा पहला लाइन हुआ फिर हम वापस सामने से बुन के फ्रं स्वेटर के शेश पार्ट को बुन रहा है तो इसे हम बुन के आपको दिखाते हैं तो देखिए फ्रेंड्स हमने रॉंग साइड से बुनना स्टार्ट किया था और राइट साइड भी कंप्लेट कर लिया यानि कि दो लाइन हमने कंप्लेट कर लिया तो यह जो लास्ट फंदा है उसको और यह हमने जो फोल्ड किया था उसमें से एक उतारेंगे और इसको इस पर चढ़ा देंगे और वापस हम रॉंग साइड में आएंगे इधर के फंदे हमें नहीं बुनने हैं तो वापस आएंगे और जो भी हमारा पैटर्न है यानि एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा तो उसको हम बनाना शुरू कर देंगे तो ये हमारा तीसरा लाइन है हमें टोटल साथ लाइन कंप्लीट करना है क्योंकि ये हिसा इससे साथ लाइन अधिक था तो हमें साथ लाइन कंप्लीट करना है तो ये है तीसरा लाइन तो फिर हम कार्डिगन के शेश पार्ट को बुनके कंप्लीट कर लेते हैं फिर आपको को दिखाते हैं अब हम राइट साइट पे हैं यानि कि यह चौथा लाइन कम्प्लीट होने जा रहा है हम बॉर्डर के फंदे बुन ले रहा है और अब इस फंदे को वापस 22 लाएं में लाएंगे और यह जो धागा हमने फोल्ड किया था उसमें से इसको ऐसे निकाल लेंगे और वापस हम टर्न करें गहें और यह हमारा पांच वा लाइन है कि फिर हम है राओं साइट से बु een ते हुए जाएंगे और रायट सायटiliट किंपलीट कर लेंगे यानि इधर से जाएंगे वो वापस ऐसे टर्न करनेंगे तो यह हमारा पांचवा लाइन है और टोटल हमें इसके बराबर आने के लिए साथ लाइन कम्प्लेट करना है तो फिर मैं शेज पार्ट बना के कम्प्लेट कर ले रही हूं फिर आपको दिखा रहे हूं मैंने छटआ लाइन भी कम्प्लेट कर लिया और अब फिर वही हम इस फन्दे को लास्ट फन्दे को 22 लाइन में मिलेंगे और यह जो हमने फोल्ड किया था इसमें से ऐसे निकाल देंगे यह फंदा और यहीं से टर्न कर लेंगे और इसके साथ ही यह हमारा शीट वाला है और हमें जो भी बार्डर पे हमने रखा है डिजाइन एक सीधा एक उल्टा या फिर सीधा उल्टा जो भी हमने डिजाइन रखा है उसे बनाते हुए चले जाएंगे और साथ लाइन कम्प्लीट होने के साथ ही हमारे यह देखिए बराबर हो गया है हमने यह साथ लाइन इधर लंबा रखा था और यह साथ वा लाइन होने के साथ ही दोनों यह बराबर हो गया और बटन हो लिया हमारा इता बड़ा सा बन गया और फिर मैं शेस पार्ट बुन के आपको दिखाते हूँ देखिए फ्रेंड्स यह हमारा आठवा लाइन है और अब हम नार्मली सारे फंदे हम अपने बड़र के बुलनेंगे अब हम देखिए इस साइड आगे बढ़ गया है सारे फंदे हम बुलनेंगे क्याम हम अपने ओैड्स हम अपने है और झाल जो दे हम आए हम से इस अए बुलने ड़दों प्रिया हम आई है प्सक्राइब बहुत है तो देखिए फ्रेंट्स बटन होल त्यार है तो इसी तरीके को आजमा कर आप बटन होल को थोड़ा चोटा या बड़ा बना सकते हैं तो आशा है आपको मेरा तरीका अच्छा लगा हो तो यदि आपको ये अच्छा लगा हो तो आप इसे अपने स्वेटर में आजमाईए और दूसरों के पास भी शेयर कर दीजे ताकि वो भी लाभानवित हो सके वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद